तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि 2 अगस 2024 को सावन शिवरातरी की उपलक्ष में पुझे गुरुदेव जी द्वारा जो ऑनलाइन अभिशेक कराया जाएगा तो उसमें हमें क्या क्या पूझन सामिगरी की जरूरत होगी क्या पूझन सामिगरी उन्होंने बताई है यदि कोई सामिगरी हमको नहीं मिलती है तब हमें क्या करना है ये तमाम जानकारी आज की इस वीडियो पे मिलने वाली वीडियो बहुत ही मैत पूझन है वीडियो को आप आंते सक जरूर देखना तो देखें पूझन के लिए हमें एक चौकी चाहिए चौकी के उपर आप स सकते हैं और इसी के साथ में देखें अभिशेक कराने के लिए हमें एक थाली परात या कोई भी ऐसा पात्र चाहिए एक पात्र भी आता है अभिशेक कराने का ओनलाइन आपको मिल सकता है वो पात्र तो उसमें आप अभिशेक करा सकते हैं एक थाली हमें आरती के लिए चाह लेना है तो देखिए यहां पर एक लोटा हमें जल चाहिए और एक लोटा और अलग से जल चाहिए पूजा में और भी आवशकता होती है जल की आचमनी शुद्धी करनाधी के लिए गंगा जल हम थोड़ा से रख लेंगे और जब हम जल का लोटा तयार करेंगे उसके अंदर पहले गंगा जल डालेंगे फिर हम उसे जल से भर देंगे तो वो भी देखिए इस तरीके से ही गंगा जल हमें डालना चाहिए जल के अंदर गंगा जल नहीं डाला जाता है इसी के साथ में हमें दो दिये चाहिए एक दिया हम थोड़ा बड़ा लेंगे जो की अखंड जले लिए उसी के साथ में यहां पर देखे हमें 21 दाने गेहूं के लेने होते हैं वंच वर्धि के लिए गुरुदेव जी ने उपाय बताया है और यहां पर पांच हमें कमल गटे लेने हैं आप चाहें तो देखें पांच कमल के फूल भी ले सकते हैं लेकिन सभी को नहीं मिल पा और थोड़े से चावल हम अलग से भी पूजा में ले लेंगे क्योंकि संकल पादी लेने के लिए हमें और विसर्जन के लिए चावल की जरुत होती है उसी पर doralf हम लेंगे 21 दने काले मर्च के तो काली मर्च हम रख लेंगे और factory की काले तिल ले तो तीन सुपारी हम यहां पर ले लेते हैं, उसे के साथ में हमें दो जनेव की ज़रूरत होगी, तो हमें देखे जनेव सफेध ही लेने हैं, वस्तर रूपी अरपित करने के लिए हम मौली कलावा यहां पर रख लेंगे, अगर आपको जनेव नहीं मिलते हैं, तो आप दकशना ज़रूर रखें, सिक्य के रूप में आप देखे दस-दसके नोट रख सकते हैं, या फिर सिक्य भी रख सकते हैं, क्योंकि चारपाच जगे दक्शना अरपित की जाती हैं, अब एक हमें धतूरे की ज़रूरत होती है, एक धतूरा हम लेने गे, साथ में साथ बेल पत्र ये 7 बेल पत्र हमें लेने होते हैं आप चाहें तो देखे 108 जितनी भी अगर आपकी कोई विशेश मनोकामना है तो आप 108 बेल पत्र भी चड़ा सकते हैं परन्तु 7 तो हमें लेने ही लेने हैं इसे के साथ में 7 हमें शमी पत्र लेने हैं अगर कोई भी सामिगरी आपको नहीं मिल पारी है तो कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है बिना उसामिगरी के भी आप उजन कर सकते हैं और यहां पर देखे हम साथ फूल लेते हैं गुलाब के गिनकर हमें साथ फूल लेने हैं और गुलाब के अलावा आप चाहें तो देखे साथ फूल आप गेंदे के भी ले सकते हैं जैसे कि यहां पर अपराजीता के फूल भी आ परपित कर सकते हैं साथ तो इस तरीके से जो भी फूल आपको मिल जाएं मदार के फूल बहुत प्रिय होते हैं और यहां पर धतूरे के फूल जो भी हो वो आप ले सकते हैं लेकिन हमें साथ फूल जरूर लेने हैं कोई पहले बना करके नहीं रखे नहीं तो वो खराब हो जाता है गाय का कच्चा दूद भी आप ले सकते हैं और इसे के साथ में देखे हमें पांच प्रकार के फल लेने हैं चाहे तो अलग अलग ले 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 आप पांच प्रकार के फल या फिर एक ही तरह के संख्या में पांच ले उसे के बाद में थोड़ी से मिठाई ले नहीं होती है, मिठाई हो सके तो आप घर पे ही तयार करें, कुछ भी अप बताशे गुड़ो आदी भी कोई भी मीठा आप ले सकते हैं, या पर मार्किट से मिठाई ला सकते हैं, आज मेनी शुद्धी करने के लिए आप देखिए एक चमच और कटोरी भी पास में ले करके आप बैट जाएं उसे के साथ में रुमाल हमें जरूर रखना है क्योंकि जब हम पूजन करते हैं तो बार-बार हमें हाथ पूछने की जरूरत होती है तो रुमाल आप रख लें साथ में माचिस को लेकर के बैटे इस तरीके से सारी सामिग्री को पहले ही आप व्यवस्था करके रख लें इसके बाद में थोड़ी से एक्स्ट्रा सामिग्री हमें लेकर बैटनी जैसे कि हमें थोड़ी से चावल अलग से लेने हैं और माता गोरी को अरपित करने के लिए पे कुम कुम और हल्दी और महन्दी आप ले लिए अर्पित करने के लिए कि शिवरात्री पर गोरी मयृका भी पूजन किया जाता। और अगर आप चाहें आपकी सामरते हैं तो आप इस दिन गौरा मैया को इस प्रकार से शरंगार की सामिगरी भी बेट कर सकते हैं ये भी optional है तो इसे भी आप रख सकते हैं तो फ्रेंट्स ये वो पूजन की सामिगरी है जो हमें online अभीशेक में चाहिएगी इस सामिगरी को आप पहले ही व्यवस्था करके रख लीजेगा ये पूजन सामिगरी एक परिवार के लिए है जो लोग एकी रसोई से भोजन ग्रैंड करते हैं उन सब के लिए है एक जोड़ा पूजा में बैट जाएगा बाकि सभी साथ में बैटेंगे और सामिगरी पर हाथ लगा देंगे जो भी जैसे कि परिवार में हजबन वाइफ सासर सूर बच्चे आदेंगे सभी हाथ लगा देंगे जोड़ा पूजा में बैट जाएगा बाकि अन्य जोड़ा जो जिनका भोजन अलग बनता है अलग रसोई है उनके लिए इतनी सामिगरी अलग से लगेगी देखे वरत रखते हैं तो आप इस पूजन को जरूर करें अगर वरत नहीं भी करते हैं तो बिना वरत रखते भी आप इस पूजन को कर सकते हैं लेकिन ये पूजन सभी को जरूर करना है आप चाहें जोड़े से हैं या नहीं हैं बच्चे हैं बड़े हैं बुड़े हैं अकेले रह रहे हैं तो भी आपको ये पूजन जरूर करना चाहिए आस्था चैनल के माध्यम से यूट्यूब के माध्यम से पुझे गुरुदेव जी ओनलाइन अभिशेक कराएंगे तो सभी को इस ओनलाइन अभिशेक में जरूर समलित होना है आशा करती हूँ कि ये वीडियो के लिए बहुत ही यूसफल रहा होगा वीडियो ये थी थोड़ आवशे लेखे हैं